सबसे पहले एक छोटी सी कहानी सुनते हैं। एक स्टूडेंट है जो गाँव से शहर जाता है नीट और जेई की प्रिपरेशन करने के लिए। अब वहाँ पर जाकर के वो पूरा टाइम बहुत ही मेहनत के साथ लगातार पढ़ता रहता है, टीचर्स भी पूरे एफर्ट्स लगा रहे हैं, वो खुद भी पूरे एफर्ट्स कर रहा है। लेकिन जैसे ही आती हैं दिवाली की छुट्टियाँ, वो आ जाता है आराम में, क्योंकि दिवाली पर उसको घर आना होता है। अब घर आकर के मजे करना, पटाखे फोड़ना, मिठाइयाँ खाना, एंजॉय करना, यार दोस्तों के साथ घूमना फिरना, मजे करना, ये सब चल रहा है। अब वो पढ़ाई तो गया भूल, क्योंकि इतने टाइम तक उसने मेहनत की और यहाँ पर आकर उसको मिल गया गैप और 9-10 दिन हो गए उसके खराब। यहाँ पर वो पढ़ाई करने के बाद मजे किए और उसकी बॉडी आ गई कंफर्ट जोन में। अब वो वापस जाता है अपनी पढ़ाई पर और वहाँ पर जब स्टार्ट करता है पढ़ना, तब आने लग जाती है उसको मुश्किलें और मुसीबत, क्योंकि जो टाइम उतने इतने एफर्ट्स के साथ एकदम लगा रहा था जिस चीज के लिए, जिस चीज के लिए वो मेहनत कर रहा था, बीच में एक छोटे से गैप ने, एक छोटे से ब्रेक ने उसकी बहुत सारी मुश्किलें बढ़ा दी। अब आप इस चीज को रिलेट कर पा रहे होंगे क्योंकि आपके Summer Vacation हो चुके हैं खत्म। क्योंकि जब आपने स्टार्ट की थी पढ़ाई अप्रैल और मई में, तब आप मस्त पढ़ाई कर रहे थे, आराम से पूरी मेहनत के साथ जुटे हुए थे। लेकिन जैसे ही आपकी Summer Vacation आई, आप आ गए कंफर्ट जोन में। अब आपको पढ़ने में आ रही है मुश्किलें। तो लग रही है ना स्टोरी रिलेट करती हुई, वहाँ पर वो कंफर्ट जोन में था, आज आप कंफर्ट जोन में हैं। क्योंकि Summer Vacation के बाद हम थोड़ा सा लेजी लेजी हो जाते हैं और सोचते हैं कि अब क्या करें, कैसे करें, कहाँ से शुरू करें। जो जोश था, जो जज्बा था पढ़ने का, वो डाउन हो जाता है और फिर हम बहुत मुश्किल से अपने आप को प्रिपेयर कर पाते हैं। तो don't worry, ऐसा सब बच्चों के साथ में होता है जिन्होंने Summer Vacation में प्लान नहीं किया हुआ अपना सिलेबस की किस तरह से पढ़ना है, जिन्होंने सिर्फ मजे में टाइम निकाला है, जिन्होंने सिर्फ मजे किए हैं, जिन्होंने सोचा नहीं कि किताब रख दी इधर की साइड कि मुझे नहीं पढ़ना, मेरी छुट्टियाँ मैं तो मजे करूँगा, मुझे कोई मतलब नहीं है। लेकिन जैसे स्कूल ओपन होते हैं फिर दिमाग में घूमती है टेंशन, क्योंकि अब आती है बोर्ड क्लासेस, अब लगता है प्रेशर, सिलेबस, सब कुछ इधर उधर से घूम रहा है, एकदम मस्त तारे नजर आ रहे हैं तुम लोगों को। तो टेंशन नहीं लेनी है। अब क्या करना है कि अभी भी हमारे पास बहुत सारा समय है, बहुत सारा टाइम है जिसमें हम आराम से पढ़ सकते हैं। अगर अभी भी आपके लिए देर नहीं हुई है, आप अभी भी चाहें तो मेहनत कर सकते हैं। उसके लिए तीन चीजें करें। सबसे पहले एक अपना Time Table बनाएँ और Time Table अपनी जहाँ पर भी आपकी स्टडी टेबल है आप उसके आगे लगा लें। दूसरी चीज, जहाँ पर भी आपने Time Table का एरिया बनाया है, जहाँ पर आपकी टेबल है, उसको थोड़ा सा मैनेज रखें, थोड़ा सा सुंदर रखें, क्योंकि बहुत मैशी सी जगह होती है और वहाँ पर हम पढ़ने बैठते हैं तो हमें इतना अच्छा नहीं लगता, अट्रैक्टिव नहीं हो पाता वो वाला प्लेस। तो Time Table सुंदर हो, अच्छी सी सुंदर सी जगह हो, सारी चीजें मैनेज कर रखी हो कि हमें पेन चाहिए, ये पेंसिल चाहिए, इस बुक से हमें पढ़ना है। पहले से ही आप अपनी चीजों को ऑर्गेनाइज करके रखें तो सब कुछ हो जाएगा। और थर्ड इंपॉर्टेंट चीज, हम पूरा दिन ये सोचने में निकाल देते हैं कई बार कि तब पढ़ेंगे, तब ये काम करेंगे, तब कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, कल कर लेंगे, सुबह कर लेंगे, शाम को कर लेंगे।
कल कर, परसों कर लेंगे, ठीक है। ये बहुत सारा टाइम हम सिर्फ सोचने में निकाल देते हैं और ऐसे सोचते सोचते बहुत सारा टाइम निकल जाता है। तो आप कोशिश करें, सबसे पहले क्या करें, आप पढ़ने बैठ जाएं। पांच मिनट के लिए अपने को नहीं कि मुझे पांच दस मिनट पढ़ने बैठना है, अगर पढ़ पाया तो ठीक, नहीं पढ़ पाया तो छोड़ दूंगा, इस मन से बैठें। जब आप पांच मिनट देंगे, दस मिनट देंगे, तो बारहवें मिनट आपको लगने लग जाएगा कि हाँ माहौल बन गया है पढ़ने का, अब पढ़ाई हो सकती है, अब अच्छे से मैं पढ़ सकता हूँ। तो ये जो दिमाग है ना, ये भी आपके हाथ में ही है। आप इसको जैसे कंट्रोल करोगे वैसे कंट्रोल हो जाएगा। क्योंकि जब आप सोचोगे कि वाह टेबल एकदम बढ़िया है, मैनेज है, गर्मी नहीं लग रही है, एसी चल रहा है, फैन चल रहा है, कूलर चल रहा है, मस्त आराम से, पानी की बोतल अपने पास में रखी हुई है और मैं पढ़ने बैठ गया हूँ। जब आप शुरुआत करते हैं, थोड़ा से जो पाँच दस मिनट होते हैं वही मुश्किल होते हैं आपके, लेकिन आप पाँच दस मिनट रुक गए और लगातार आपने कोशिश की, पढ़ते रहे ना, फिर पढ़ने का मन भी हो जाता है और आपका इंटरेस्ट भी डेवलप हो जाता है। आप ये छोटी छोटी सी हैबिट डालिए और देखिए जैसा रिजल्ट आप चाहते हैं आपको बिल्कुल वैसा ही मिलेगा। और हाँ, एक चीज और, ये कभी मत भूलना कि आप अपना एम हमेशा अपने सामने लिखें। जिस पेज पे भी स्टार्ट करें आप लिख लें कि मुझे इतनी परसेंटेज तो चाहिए चाहिए, मुझे फ्यूचर में तो ये बनना ही है। आप देखिए जितनी बार आप उसको लिखेंगे उतनी बार आपका जो माइंड है वो आपको रिकॉल कराता रहेगा चीज़ों को कि आपको पढ़ना है, मेहनत करनी है और अपने सपने को पूरा करना है। तो बस आप टाइम वेस्ट नहीं करना है और मेहनत में जुट जाओ।